Welcome to Bhai Ki Padhai subscriber और जिन्होंने नहीं किया वो कर दो।
कर दिया, चल पढ़ा।
बहुत सारे लोगों की रूह कांप गई है जब से उन्हें पता चला है कि tenth में board वापस आ गए हैं। बहुत सारे सोच रहे होंगे, यार छह महीने का सिलेबस करने में ही ऐसी तैसी हो जाती है, अब पूरे साल का सिलेबस कैसे करेंगे? पर टेंशन नहीं लेने का, तुम्हारा भाई है ना, मैं पढ़ाऊंगा। तो आज की कहानी का नाम है bade bhai sahab, और इसे लिखने का कष्ट जिन्होंने किया है उनका नाम है premchand जी। तो कहानी लगभग 80-90 साल पहले लिखी गई थी, जब शादी 15 साल की उम्र में होती थी, और अब तो देखो 35 साल की उम्र में भी कुछ नहीं होता। चलिए अब चैप्टर में किसका क्या होता है ये पता करते हैं। तो इसमें एक लड़का है और उसके एक bade bhai sahab हैं, यानी एक बड़ा भाई है जो कि उससे 5 साल बड़े हैं, पर बदकिस्मती से सिर्फ 3 दर्जे आगे हैं, यानी 3 class आगे हैं। ज़रूर class में फेल हुए होंगे। अगर टीचरों से ज़्यादा ध्यान लड़कियों पर रखेंगे तो यही तो होगा, class तो रिपीट करनी ही पड़ेगी। पढ़ाई में बेस बहुत मायने रखता है। बेबी को बेस पसंद है। हाँ तो बात इस बेस की नहीं हो रही है। बेस का मतलब होता है बुनियाद। अगर घर की बुनियाद ही कमजोर होगी तो ऊपर वाली मंजिल कैसे बनेगी? और bade bhai sahab का भी कुछ ऐसा ही सीन था। वह जल्दबाजी में कुछ नहीं करते थे। उनका मानना था कि बुनियाद अच्छी होनी चाहिए ताकि आगे दिक्कत ना आए। इस देश में हर नागरिक के पास 6 फंडामेंटल राइट्स होते हैं, पर हर बड़े भाई के पास 7वां होता है। वो 7वां अधिकार है छोटे भाई को डांटना। इस कहानी में भी कुछ ऐसा ही होता रहता है। और छोटा भाई अपनी भलाई bade bhai sahab के हुक्मों को मानने में ही समझता है। bade bhai sahab अध्ययनशील यानी पढ़ाकू टाइप के थे। हर वक्त किताब खोले बैठे रहते थे और ज़्यादा देर पढ़ने के बाद दिमाग को आराम देने के लिए नोटबुक के पेजेस पर चिड़िया, कुत्ते, बिल्लियों और पता नहीं किन किन जानवरों के स्केच बनाते रहते थे। और कभी कभार एक ही शब्द या वाक्य को 10-20 बार लिख डालते। और हमारी नोटबुक के पीछे वाले पेजेस पे देखें तो लव परसेंटेज के अलावा और कुछ नहीं निकलता। bade bhai sahab एक काम और करते थे, वह नए नए शब्दों की रचना करते थे जिनका कोई मतलब नहीं होता था। bade bhai sahab 9वीं जमात में थे, यानी 9th class में। छोटा भाई बड़े भाई से बिल्कुल अलग था। उसका पढ़ने में बिल्कुल जी नहीं लगता था। एक घंटा पढ़ना उसे धूप में पत्थर तोड़ने जैसा लगता था।
मौका पाते ही छोटा भाई hostel से निकलकर मैदान में आ जाता और कंकरिया मतलब छोटे पत्थर उछालने लगता। कभी कागज़ की तितलियाँ उड़ाता और कोई दोस्त मिल जाए तो कहना ही क्या। फिर चार दीवारी पर चढ़ना और उससे नीचे कूदना। कितना बढ़िया टाइम पास करते हैं यार ये लोग। वैसे दोस्तों, मैं भी एक साल hostel में रह कर आया हूँ। hostel बहुत मस्त जगह है यार, बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस मिलता है। मैं अपना एक किस्सा सुनाता हूँ। hostel में एक वार्डन होता है जो बच्चों के साथ रहता है। हमारे वार्डन के पास सारे न्यूज़पेपर आते थे। जिस अखबार पर हम सबकी नज़र रहती थी वो था डेली टाइम्स। तो मैंने और मेरे दोस्त ने प्लान बनाया कि रात में वार्डन के रूम से डेली टाइम्स निकालेंगे। तो पहले हमने उसके सोने का इंतज़ार किया। आखिरकार जब वो दो बजे सोया, भाई मैं और मेरा दोस्त उसके ऑफ़िस पहुँच गए। मैं बाहर खड़ा हो गया, देख रहा था कोई आ ना जाए। वो अंदर गया, न्यूज़पेपर उठा के ले आया। हम फिर अपने डॉम में गए, लाइट ऑन की, देखा वो गधा, मतलब क्या ही कहूँ मैं उसको, एजुकेशन टाइम्स उठा के लाया। बस फिर क्या था, दे धड़ाधड़ दे धड़ाधड़, इतना पीटा हमने उसको, बस अभी तक याद है उसे। खैर छोड़ो कल की बातें। हाँ तो ये सारी हरकतें करने के बाद जब छोटा भाई अपने कमरे में वापस आता तो बड़े भाई का गुस्सा वाला चेहरा देखकर छोटे भाई के पैरों के बीच में से पसीना आने लगता। फिर बड़ा भाई अपना पहला सवाल पूछता, कहाँ थे? उसका पहला सवाल हमेशा यही होता था। पर छोटा भाई कोई जवाब नहीं देता, बस मौन रहता। फिर बड़ा भाई जो बड़ा लेक्चर देता, छोटे भाई को प्रिंसिपल की याद आ जाती थी। बड़े भाई साहब बोलते, ऐसे पढ़ोगे english तो ज़िंदगी भर पढ़ते रहोगे और एक अक्षर भी नहीं सीख पाओगे। english पढ़ना कोई हँसी मज़ाक का खेल नहीं है, जो चाहे पढ़ ले। english सीखने के लिए आँखें फोड़नी पड़ती है और खून जलाना पड़ता है। तुम कितने बड़े गोबर हो जो मुझे देखकर भी नहीं सीखते, मैं कितनी मेहनत करता हूँ। इतने मेले तमाशे होते हैं, रोज क्रिकेट और हॉकी के मैच होते हैं, पर मैं आसपास नहीं भटकता। मुझे एक दर्जे में दो तीन साल लग जाते हैं, पर मुझे लगता है तुम पूरी उम्र ही इस दर्जे में पड़े रहोगे। क्यों बाप दादा की कमाई बर्बाद कर रहे हो? बड़े भाई साहब की डांट सुनकर छोटे भाई के आँसू बहने लगे। बताओ, थोड़ी देर बाहर जाने पर बड़े भाई ने इतना डांटा, अगर छोटा भाई class बंक कर ले तो बड़ा भाई तो इसकी टट्टी निकाल देगा। दोस्तों वैसे मेरा भी बहुत तेज प्रेशर बन रहा है, मैं अगली वीडियो में आता हूँ। ओए जल्दी बाहर निकल।